हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद और दोस्तों आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वैक्सीन्स और vaccination के बारे में। तो वैक्सीन जो होता है वो होता है एंटीजन। एंटीजन मतलब कि एंटी मतलब अपोजिट और जेन मतलब पैथोजन। पैथोजन मतलब हार्मफुल माइक्रोब्स जो होते हैं उनके खिलाफ। तो ये एंटीजन कंटेनिंग मटेरियल होता है जो कि परमानेंट या फिर टेम्परेरी इम्यूनिटी के लिए दिया जाता है एक पैथोजन के खिलाफ, एक डिजीज़ के खिलाफ। तो पुराने ज़माने में हम लोग क्या करते थे कि सेमी किल्ड या फिर पूरा किल्ड पैथोजन हम लोग यूज़ करते थे वैक्सीन बनाने में। बट आप लोग जानते हैं कि पैथोजन्स अभी सेमी एक्टिव हो सकते हैं, हो सकता है कि वो पूरी तरीके से मरे ना हों। तो जब हम लोग ये वैक्सीन लगा दें और फिर उसके बाद बॉडी के अंदर जाके वो ज़िंदा हो जाएं तो बहुत सारे लोगों की डेथ भी हो जाती थी। तो इसके वजह से इसका यूज़ बंद कर दिया गया। और vaccines का यूज़ हम लोग करते किस तरह हैं बताता हूँ आपको। जैसे समझ लीजिए आप अपने घर पे डेली आते थे और सोते समय दरवाज़ा खुला छोड़ देते थे। तो एक दिन एक चोर आया और फिर उसने आपके घर पे चोरी नहीं की। चोर आया बट वो तोड़ फोड़ करके चला गया, उसने चोरी नहीं की। और फिर आपको सबक मिल गया कि अब से आपको दरवाजे को बंद रखना है। तो उस तरी, उसी तरीके से vaccines होते हैं। हमारी बॉडी में ये पैथोजेंस को छोड़ दिया जाता है, जिससे हमारा ब्रेन एनालाइज कर देता है कि ये पैथोजन हार्मफुल है, दोबारा इसको नहीं आने देना है। तो उस तरीके से वो दोबारा उसको रोक लेता है और ऐसी डिजीज़ेज़ ह्यूमन को नहीं होती है। तो ऐसा वैक्सीन जब हम लोग यूज़ करते थे किल्ड पैथोजेंस का, तो पैथोजेंस का एक्टिव होने का चांसेस रहता था, जिसके कारण डेथ्स हो जाती थी। तो इसीलिए हम लोगों ने उस पैथोजन को, उस जीन को ही निकाल लिया और फिर उसको सिंथेसाइज करके उस पर आर्टिफिशियल चेंजेस ला के हम लोगों ने एक वैक्सीन तैयार कर दिया। इस तरीके से हम लोग सेफ़र वैक्सीन बनाते हैं, पैथोजन को छोड़ के उसके जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग आजकल यूज़ करते हैं इनका, जिसके वजह से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और कुछ vaccines जो होते हैं वो थर्मोस्टेबल होते हैं और लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए एक्टिव होते हैं, जैसे पोलियो के वैक्सीन जो बच्चों को लगाए जाते हैं और हेपेटाइटिस, तो ये सब vaccines होते हैं।